पोकेमोन अनिमे को स्टार्ट हुए लेकिन किसी के मन में क्या ही चीज आई है कि पोकेमोन अनिमे में दो हो ओ एक्जिस्ट करते है तो देखो यार मेरे मन में तो आई है बहुत दिन से नहीं आयती मैं थोड़ा बहुत सोचा इसके बारे में फिर मुझे लागा कि इसके उपर टॉपिक यह टॉपिक अच्छा है और में को लगा कि आप सब यह बताना चाहिए तो फिर मैं यह वीडियो बना दी एंड इस वाली वीडियो में मैं शाइनी को भी इंक तो वह आपको अलग पीटिंग है और उसका गुसा अज मेरे चैनल पे निकालोंगे अनसब्सक्राब मार कर तो बिल्कुल उनसब्सक्राब बिल्कुल मत मारना और सब्सक्राब पर देना ठीक है अगर अगर ऑपने गेम्स के तरफ देहें तो देखोिए पोकेमोन गो की बात कर लेते हैं उसमें मतलब shiny के जो rate होते है, मतलब कोई-कोई 500 होते है, कोई-कोई तो 1000 होते है, तो देखो, ऐसा ज़रूरी तो नहीं है कि मतलब legendary का भी होंगा ही, क्योंकि देखो अगर legendary होंगे तो मतलब जादे-जादे कितने legendary हो सकते है, लेट्स टेक एक्जाम्पल विद जैनिसेक्ट तो अगर आपने पोकिमोन की मूवी देखिए जैनिसेक्ट वाली एंड उसका नाम तो फिलाल भूल गया हो क्योंकि रिकॉर्डिंग करते था में नाम याद नहीं आया एंड रिकॉर्डिंग कर निती तो स्क्रीन पे देख लो नहीं होता है ऐसा होता तो फिल पोकिमोन गो में अगर आपने पोकिमोन गो खेला है तो उसमें हर एक पोकिमोन का शाइनी फॉर्म अविलेबल है आप कुछ-कुछ ऐसे जो कंसिडर नहीं कराए गया और कोई-कोई मिलब ऐसे बताए नहीं है उसमें जैसे कि म्यूटू को ले लिते हैं तो देखो अगर मुटू का मतलब शाइनी फॉर्म उसमें है तो एनिमें भी होना चाहिए लिकिन नहीं है ना मेरा इतना सब कुछ समझाने का मतलब यही है कि आपको यह प्रूफ करना कि हर एक लेजेंडरी का मतलब जरूर नहीं है कि शाइनी फॉर्म हो लेक तो इसने बता दिया यह एक है और यह एक है तो पूरा देखू वीडियो को ताकि आप सभी को समझ में आजाए कि पुखमान अने में में दो हो भी एक्जिस्ट कर सकते हैं बट इस अपन अस कि हम मतलब हम क्या समझे तो आज की सेरी वडे में हम यह सारी चीज़े डिसकस करने माले है तो वीडियो का मतलब अभी तक के लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना आज की वीडियो का लाइक एम है ठटी रखता हो फिर से पिसली वीडियो का लाइक हम इस और आज की पोकेमोन एनिमे के एपिसोड वन से फिर्स्ट एपिसोड में हमें दिखाया गया कि आज सुभा सुभा उठता है अड़ लेट हो जाता है उसके स्टाइटर को मतलब शूर्स करने पर तो देखो उसे स्टाइटर में तीनों तो नहीं मिलता है तो देखो तो बात नहीं मानता था और जैसे कि मतलब आप सबी को पता है थोड़ा सा आगे मैं मैं स्किप करता हूँ थोड़ी बाते तो देखो जब जब Nawazmola ने अटक किय था । पिकचु ने मतलब उसके हलात थी घंज़ अई उसके आटक कर फिर पीशन पूरी जान के एक थंडर बोल्ड आर ठंडर सॉक का जब उसने एक अटक कियाult मतलब सब कुछ हिल गया और मिस्टिकी साइकल बरबाद तो देखो या टॉपिक पर आते है और जब आश और पिकाचु मतलब ऐसे क्या वुल्यूमेहा बेहोश हो गय थे और जब उनको होश आया तो उन्होंने देखा कि आसमान में रेंबो है और उसके ओपर से एक पोकेमॉ वाला हमें रहा है और जो की व्लाइंग ताइप है और उन्हें पता तो इनिन रहा है कौन रगार या आश पूछता है पोकेड़क से कौन सब कुमान है और पोकेड़क ऑ्टा है कि हमने यहाली एक पोकेमॉन बनलब वह नहीं कहारी कुनाईज ही आदिक पारने तो इसके व जाता है तो इतना shiny होता है घोल्डन SHINING अधोल में होता है मस्कि एतना shine करता है कि उसका पूरा color आई सब्सक्राइब आम हमें लगा था कि इसका वह आई है और में कुछ लोगों तो ऐसा भी लगा था कि हो होौ जो है वह वह मान लेकिन ऐसा रहा हो वही हो ओ जो टो डिजन में भी दिखाया गया था ऐसा सब लोग मानते हैं लेकिन मुझे थोड़ा बड़ा डाउट होता है तो डाउट क्लियर करते हैं अगर आपने Pokemon I Choose You Movie देखें उसके अंदर जो हो है उसका कलर रेड और कुछ और भी कलर्स है उसके अंदर तो मतलब क्या मैं यह समझ सकता हूँ कि मतलब हो का भी शाइनी फॉर्म था यह चीज तो Pokemon I Ami में अभी तक क्लियर नहीं करी गई है लेकिन अगर मैं मतलब आपको क्लियर कर पाऊ तो वीड़ो को पूरा देखना अगे बढ़ते है देखो तो देखो एक logic मतलब बात बताता हूँ आपको मैं देखो अगर आपने Shinchan की मतलब पहला वाला season देखा तो उसके अंदर उसका जो मतलब graphics थे कुछ और ही थे अभी जो आप graphics देखते हो जैसे कि आप सभी को पता हूंगा कि अगर कुई मलब इसके जो ग्राफिक्स जो इदम बेकार रहते थे थे अब भी जो ग्राफिक्स से हो कुछ अलगी है जैसे कि बेब लेड आरी में देख साकते हो बेब लेड गरेशन वन में जो टाइसन होता है उसका कुछ अलगी जैसे कि आप सभी को पता हूंगा कि अगर कुई मलब अनिमे चालू होता है जैसे कि हम टोरिमॉन को पकड़ लेते हैं उसके पहले ग्राफिक्स जो थी मलब घटिया टाइप के थे अगर हम जो उसके ग्राफिक्स देखते अभी वाले तो मतलब इतने मलब फूल ग्राफिक देखते हम उसके तो मतलब कितना मतलब फ़र कहना दोने में तो यह होती है ग्रोइंग जो कि पोकेमॉन अनिमे के मलब हो में भी हुई है जैसे कि उसका पूराना पिक्सल पूराना ग्राफिक्स जो था वो गोल्डन कलार में था और जो अब उन्हों नया डिजाइन करके हो जो पहले एपिसोड में दिखाया गया था उसका मतलब थोड़े से ग्राफिक्स चेंज कर दिया और हमें दिखा दिया तो यह भी पॉसीबाले गाइस तो मतलब ऐसा बिलकुल मसा बंदना कि उसका शानी फॉर्म मतलब फॉम फॉम है जिजज़ ने मेरी ये वीडियो पूरी यहां तक दे की है तो उसको दिल से शुक्रिया तो आज की स्यूड में मैं आपको यही पताने वाला था है और ओप यू इंजॉई द वीडियो और अगर नहीं समझ में आई तो मैं वीडियो को रिवाइंड करके देख लो पीर से त झाया कर दो आखे लो आखे लो आगखे लो आखेवासं वीडियोा.